सबसे पहले मैंने पट्टी कटिंग कर लिया है। पट्टी की जो चौड़ाई है वो मैंने एक इंच तैयार कर लिया है और एक इंच की मैंने पट्टी कटिंग कर ली है और इसकी जो लंबाई है वो तकरीबन 45 इंच रखनी है। तो इसी तरीके से आप लोगों ने पट्टी कटिंग कर लेनी है। उसके बाद आपने कपड़े को कटिंग कर लेना है और ये जो कपड़ा है वो आड़ा कपड़ा मैंने लिया है और इसके ऊपर इस पट्टी को चिपका लेना है। तो चलें जी, जल्दी से मैं इसको चिपका लेता हूँ। जिस तरीके से हम लोग कुर्ता पट्टी बनाते हैं सेम उसी तरीके से ही इसको चिपका लेना होगा। दोनों साइड से इसको फोल्ड करना होगा। फोल्ड करने के बाद आप कुर्ता पट्टी जिस तरीके से बनाते हैं सेम उसी तरीके से इस पट्टी को बना लेना होगा। पट्टी को बना के मैंने तैयार कर लिया है। इसी तरीके से आपने पट्टी को बना लेना है। पट्टी को बनाने के बाद आपने पट्टी पे लेस लगानी है। ये वाली लेस ली है मैंने और पट्टी की किनारे पे मुझे इस लेस को लगा लेना होगा। लेस को लगाने से पहले मुझे फ्रंट को इस तरीके से बिछा लेना होगा। बिछाने के बाद गले की कटिंग करनी होगी। गले की कटिंग करने के लिए सबसे पहले मुझे निशान लगाने होंगे। सबसे पहले मैं ऊपर से सवा दो इंच पे रख लूँगा। हाई नेक गला जो होता है नॉर्मली सवा दो इंच पे कटिंग होता है। और उसके बाद जितनी भी आप पट्टी रखना चाह रहे हैं आपने उस हिसाब से निशान लगाना है। मैं सवा इंच पे, सवा इंच की हमारी पट्टी तैयार होनी है तो मैं सवा इंच पे निशान लगा लूँगा। सवा इंच पे निशान लगाने के बाद गले की गहराई जो है वो मैं आठ इंच रखना चाह रहा हूँ तो मैं आठ इंच पे निशान लगा लूँगा। आठ इंच पे गले के निशान लगाने के बाद मुझे यहाँ से भी जितनी आप चौड़ी पट्टी रखना चाह रहे हैं आपने उतने पे निशान लगाना है। तो सवा इंच पे यहाँ से भी मैं पट्टी रख लूँगा और यहाँ से भी मैं सवा इंच पे ही निशान लगा लूँगा, क्योंकि हमारी जो पट्टी है वो सवा इंच की है। एक इंच मैंने कटिंग कर ली है और दो सूत का जो है हमारे पास लेस आई हुई है, तो टोटल मिला के पट्टी तैयार होगी सवा इंच। तो इसी तरीके से आपने निशान से निशान इस तरीके से मिला लेना होगा। निशान को मिलाने के बाद आपने फ्रंट को इस तरीके से ओपन कर लेना होगा और उसके बाद आपने कॉर्नर पे एक बुकरम का छोटा सा पीस चिपका लेंगे ताकि हमें पट्टी लगाने में कोई मसला ना हो। बुकरम को मैंने चिपका लिया है। इस तरीके से वापस फ्रंट को तय कर लेना होगा। तय कर लेने के बाद मुझे इस तरीके से अच्छी तरीके से इसको बिठा लेना होगा। बिठाने के बाद मुझे वापस वहाँ बुकरम के ऊपर निशान लगाने होंगे, क्योंकि वो जो मैंने निशान लगाया था वो छुप गया है। तो यहाँ से मैं वापस से सवा इंच पे निशान लगा लूँगा और इस तरीके से निशान से निशान आपस में मिला लूँगा। मिलाने के बाद मुझे यहाँ से गले की कटिंग कर लेनी होगी। जिस तरीके से मैं गले की कटिंग कर रहा हूँ सेम आप लोगों ने उस तरीके से ही गले की कटिंग करनी होगी। निशान से तकरीबन मैं आधे इंच का दबाव छोड़ के गले की कटिंग कर लूँगा। आप लोगों ने भी उतने ही दबाव छोड़ के कटिंग कर लेना है और आधा इंच का दबाव दबाव लिया था वो पट्टी के अंदर चला जाएगा। तो ये जो मैंने बटन टेक ली है और इसको हम लोगों ने स्लिट के नीचे रख के सिलाई लगानी होगी। जो गले की पट्टी है इसको मैंने इस तरीके से तैयार कर लिया है। तैयार करने के बाद किनारे पे हम लोगों ने सिलाई लेस को लगा लेनी होगी। लेस को इस तरीके से नीचे रखना होगा और लेस की जो सीधी साइड है वो हम लोगों ने ऊपर की तरफ करनी है और उसके बाद पट्टी को इस तरीके से ऊपर रख के बिल्कुल किनारी के सिलाई लगा लेंगे। किनारी पे आप लोगों ने एक जैसी सिलाई लगानी है और सिलाई आपकी टेढ़ी नहीं होनी चाहिए। पट्टी पे मैंने लेस लगा दिया है। इसी तरीके से आप लोगों ने पट्टी पे लेस लगा लेना है। ये देखिएगा, इसी तरीके से आप लोगों ने पट्टी पे लेस लगानी है। लेस लगाने के बाद मुझे बैग को इस तरीके से बिछा लेना होगा और उसके बाद फ्रंट को इस तरीके से इसके ऊपर रख के कंधा इनका ज्वाइन कर लेना होगा। कंधा ज्वाइन कर लेने के बाद मुझे पट्टी पे सिलाई लगानी होगी। फ्रंट को इस तरीके से मशीन पे बिछा लेना है। बिछाने के बाद ये वाली जो पट्टी है इस पे मुझे ये देखिएगा यहाँ पे मुझे सिलाई लगानी होगी किनारे की। इस तरीके से सिलाई लगाते हुए यहाँ पे मैंने कट जो लगाया था इस तरीके से इस कट को तकरीबन आधे इंच का दबाव लेना है। बिल्कुल कपड़े के साथ साथ सिलाई लगानी होगी इस तरीके से। ये देखिएगा इस तरीके से आधे इंच का दबाव लेना है, आधा इंच से आप लोगों ने ज़्यादा नहीं लेना, ठीक है। इसी तरीके से आपने पट्टी को लगा लेना होगा। पट्टी को लगाने के बाद इस पर इस्त्री कर लेनी होगी और गले को अच्छी तरीके से सेट करके इस पर सिलाई लगानी होगी। तो चलिए जी जल्दी से मैं इस पट्टी को लगा लेता हूँ और उसके बाद मैं इसको इस्त्री भी कर लेता हूँ। फिर बटन टेक किस तरीके से लगाने आगे चल के सीखते हैं। पट्टी को मैंने लगा के तैयार कर लिया है। इसी तरीके से आपने पट्टी को लगा लेना है। पट्टी को लगाने के बाद आपने इस तरीके से इस गले को रखना है। रखने के बाद आपने इस्त्री कर लेनी है।
गले पे मैंने इस्त्री कर लिया है और यहाँ से ये जो दोनों पट्टियाँ हैं वो अंदर की तरफ चली जाएंगी इस तरीके से। ये देखिएगा अंदर की तरफ करनी है और उसके बाद ये जो कपड़ा नज़र आ रहा है फालतू, इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिएगा अच्छी तरीके से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद आपने यहाँ पे आलपिन लगानी होंगी। गले पे आलपिन लगाने के बाद सबसे पहले मुझे गला जो रखना था आठ इंच पे, आठ इंच में मैं निशान लगा लूँगा। निशान लगाने के बाद मुझे बटन टेक जो बनाया था उसको मुझे इस तरीके से गले के नीचे रखना होगा। ये देखिएगा इस तरीके से कपड़े को उठाना होगा। उठाने के बाद ये जो निशान लगा लगी हुई नज़र आ रही है वहाँ पे इस तरीके से इस पट्टी को रखना है और उसके बाद इस तरीके से गले के नीचे रख के इस पे आलपिन्स लगाने होंगे। गले पे मैंने आलपिन्स लगा दी हैं। इसी तरीके से मैंने आलपिन्स लगाने और आपने बटन टेक को इस तरीके से रख नीचे रखना है। नीचे रखने के बाद इस पर सिलाई लगानी होगी। तो चलिए जी जल्दी से इस पर सिलाई लगाते हैं। सिलाई जो हम लोगों ने पट्टी की जो सिलाई लगाई थी बिल्कुल उस सिलाई के ऊपर ही यहाँ पे सिलाई लगानी होगी। तो इसी तरीके से आपने सिलाई को लगा लेना है। सिलाई को लगाने के बाद आपने आलपिन्स को हटाना होगा। आलपिन्स हटाने के बाद इसके गले का जो लुक है वो देखते हैं कि लुक कैसा आ रहा है। इस गले को आप लोग हाई नेक गला भी कह सकते हो और लेप गला भी कह सकते हो और चाइनीज़ कॉलर भी कह सकते हो। वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मैं ऐसी वीडियोस हमेशा लाते रहता हूँ। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।